हेलो एवरीवन, स्वागत है सबका केबीसी में। और आज की वीडियो में हम पिछले वीडियो का जो आधा भाग है वो पूरा कर रहे हैं। मैं वीडियो छोटे बना रहा हूं ताकि आपको ठीक से समझ आए, परंतु आप इनको लगातार भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी आगे की अस्थियाँ हैं, हमने पिछली बार पढ़ी टीबिया और फिबुला, उसके आगे की जो अस्थियाँ हैं वो हम पढ़ रहे हैं tarsals. तो tarsals होती हैं संख्या में सात, सात होती हैं। और यहाँ पर मैंने आपको जो ये गोल जो घेरा मैं बना रहा हूँ, इसके अंदर जो आपको दिख रही हैं ये सारी की सारी टार्सल हैं और संख्या में ये सात है, आप गिन सकते हो। वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, फोर, फाइव, सिक्स और ये सेवन। तो ये आपको सात बिंदुओं के रूप में दिख रहा है। मैंने सातों अस्थियों के नाम लिखे हैं अलग अलग, इनके क्या क्या नाम है चलो इनको देख लेते हैं क्या क्या नाम है इनके। सबसे पहले जो आप देख रहे हैं ऊपर देखो, ये आपको टीबिया दिख रही है और इसके पास जो लाल रंग में दिख रही है इसको बोलते हैं कैल्केनियस, जिसको हम एड़ी की अस्थि भी बोलते हैं। इसके पास जुड़ी रहती है टेलस और इसके इधर वाले बाहर वाले छोर में जुड़ी रहती है क्यूबॉइड और इसके पास जुड़ी रहती है नेविकुलर और आगे की तीन अस्थियां जिनको क्यूनिफॉर्म अस्थियां कहते हैं। तो इस प्रकार एक कैल्केनियस होगी, एक टेलस होगी, एक क्यूबॉइडल होगी, ए और एक नेविकुलर होगी, चार और तीन हैं वो क्यूनिफॉर्म वन टू थ्री होगी। तो इस प्रकार चार और तीन सात हमारी टार्सल होती हैं। जिस प्रकार पैर जो हमारे हाथ की अस्थियां थी उसमें आठ कार्पल थी, लेकिन यहाँ पे सात टार्सल क्यों होती है? क्योंकि एक हमने पटेला ऊपर पड़ी थी, वो अभी मैं आपको स्लाइड दिखाकर दोबारा जो है काउंटिंग सही करवा दूंगा। इसके आगे की जो अस्थियां हैं वो टार्सल के बाद में हैं metatarsal. तो metatarsal हैं वो होती है संख्या में पांच। जो अंगुलास्थियां हैं उससे पहले आपको ऊपर दिख रही है, ये संख्या में होती है पांच और इसके आगे वो है वो है phalanges और phalanges संख्या में होती है चौदह। जैसे मैंने आपको बताया था कि छोटी वाली उंगली में तीन, फिर पास वाली उंगली में तीन, फिर बड़ी वाली उंगली में तीन, फिर अंगुली में तीन और आगे जो अंगूठा है इसमें दो ही होती है। तो तीन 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 और दो, तो ये टोटल चौदह अस्थियां हो गई। और इस प्रकार ये आप देख सकते हैं, दोबारा आपको मैं स्लाइड के रूप में दिखा दूं। यहां पर देखिए हम सभी बोन एक साथ पूरी कर रहे हैं। phalanges कितनी हो गई थी? चौदह। उसके बाद मेटाकार्पल कितनी हो गई थी? पाँच। इसके बाद में टार्सल कितनी हुई थी? सात। इसके बाद टीबिया एक, फिबुला एक और फीमर एक। तो चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस और सात छब्बीस और सत्ताईस और एक अट्ठाईस और एक उनतीस, उनतीस हुई। हमने देखी पटेला, ये वाली अस्थि पटेला हो गई। तो टोटल अस्थियां इसमें कितनी हो गई? तीस अस्थियां हो गई।
तो इस प्रकार एक पैर में होती है तीस, तो दो लेग में कितनी होगी, टोटल कितनी होगी, सिक्सटी। तो ये साठ बोन हमारे पैरों में पाई जाती है और एक इधर और एक इधर, ये हमारी दो पाई श्रेणी में, तो साठ और दो बासठ, तो टोटल हमारी जो है सिक्सटी टू अस्थियां हैं वो दोनों पैरों में और दो श्रेणी में मिलाकर पाई जाती है। और ये हमारा यहाँ पर जो अपेंडिकुलर स्केलेटन है वो पूरा हुआ। अगली वीडियो में हम जॉइंट्स यानी संधियों के बारे में जानेंगे। तब तक सीखते रहिए, देखते रहिए केबीसी। नमस्कार।